ऑलराइट गाइज, गाइज टाइम आ चुका है। ये जो वेबसाइट आपको स्क्रीन पे दिख रही है ना, इसको होस्ट करने का, तो यार इसको फ्री के अंदर मैं आप लोगों को होस्ट करना सिखाऊंगा। और वीडियो अच्छा लगेगा तो सिंपली इसको लाइक वगैरह कर लीजिएगा यार, और शेयर वगैरह भी कर लीजिएगा सिंपली इस वीडियो को, ताकि और लोगों की भी हेल्प हो सके, ठीक है। मैंने इस वेबसाइट को आपको काफ़ी चीज़ें इसमें बताई हैं। मैंने आप लोगों को इसमें इस पहली बात तो इस वेबसाइट को मैंने बूटस्ट्रैप की हेल्प से डिज़ाइन करना बताया है। Then simply मैंने काफ़ी चीज़ें बताई है, जैसे आप कस्टम स्क्रॉल बार कर क्रिएट कर सकते हो, ठीक है, जो हमने इस जस्ट प्रीवियस वाला वीडियो ही देखा था यार, और अभी तक आप लोगों ने चेकआउट नहीं किया तो ज़रूर चेकआउट करना। मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन पार्ट के अंदर प्रोवाइड करा दूंगा आप लोगों को, वहाँ से जाके आप लोग इसको प्ले कर सकते हैं, ठीक है। और इसी के साथ साथ देखो इसमें देखो ब्यूटीफुल से एनिमेशन आ रहे हैं, ये सारी चीज़ें मैंने आपको डेफिनेटली बताई हैं, तो यार आप लोग ज़रूर चेकआउट करें इसको, ठीक है। और काफ़ी चीज़ें और भी बताई है मैंने इसके एडवांस में भी। तो गाइस अब हम क्या करते हैं, इस वेबसाइट को होस्ट करते हैं फ्री के अंदर और देखते हैं इंटरनेट पे इस वेबसाइट को कैसे डाली जाए। अभी तो मेरे कंप्यूटर के अंदर है, लोकल पीसी के अंदर ये रखी हुई है, लेकिन अगर मैं इसको इंटरनेट पे अगर रखना चाहता हूँ, इंटरनेट पे से अगर मैं विजिट करना चाहता हूँ, तो आप फ्री के अंदर होस्ट कर सकते हैं GitHub से। यार काफ़ी लोगों ने सुना होगा GitHub। अब GitHub क्या होता है? GitHub एक ऑनलाइन डायरेक्टरी होती है जहाँ पे हम सिंपली हमारे प्रोजेक्ट्स को रख सकते हैं, ठीक है। तो गाइस कैसे रख सकते हैं उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं और आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगेगा, देख लेना सिंपली। देखो सबसे पहले मुझे एक नई टैब ओपन करनी है, आपको इंटरनेट कनेक्शन ओपन करना है और एक नई टैब ओपन करनी है। यहाँ पे आपको सिंपली टाइप करना है GitHub, ठीक है। GitHub डॉट कॉम पे मैं सिंपली चलता हूँ और GitHub डॉट कॉम पे मैं जैसे गया ना, तो देखो मेरे सामने GitHub की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो सिंपली यहाँ पे ऑन हो जाती है। आप लोग ये इसको विजिट कर सकते हो यार, ठीक है। अब देखो काफ़ी बड़ी वेबसाइट है यार, मुझे इससे मतलब नहीं है फ़िलहाल, आप लोग उसको देख लेना, मैंने ऑलरेडी इसको चेकआउट किया हुआ है, तो यार आप लोग इसको प्ले कर लेना सिंपल, ठीक है। अब देखो सिंपली मुझे क्या करना है, मुझे साइन अप, अगर आप नए हो तो आप सिंपली साइन अप कर सकते हो, ठीक है। और साइन अप मतलब आपको बेसिकली आपका फॉर्म रजिस्ट्रेशन करना है सिंपल, ठीक है। और मैंने तो ऑलरेडी सिंपली इसको क्या कर रखा है, साइन इन कर रखा है। देखो सिंपली यहाँ पे दे रखा है कि यार आप लोग नए हो तो आप सिंपली अपना अकाउंट क्रिएट करो, email address, password, user name and ये जो भी आपका कैप्चा वगैरह होता है ना, सिंपली क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करके आप इसको क्रिएट कर लो। मुझे सिंपली क्या करना है, साइन अप। मैंने पहले से इसको साइन अप कर रखा है, मैं साइन इन करूँगा, ये मेरा है, और यहाँ पे मैं जल्दी से पासवर्ड डाल देता हूँ, ठीक है। ऑलराइट, मैं सिंपली साइन इन पे क्लिक करता हूँ तो आप लोग देख सकते हो मेरा GitHub यहाँ पे ओपन हो जाता है। कुछ इस टाइप का आपका डैशबोर्ड मिलेगा। हो सकता है कि यार आपको सिंपली वाइट कलर के अंदर दिखे, तो ऐसा कोई नहीं है, लेकिन मैं सिंपली मैंने डार्क मोड को इसको कस्टमाइज़ कर रखा है, डार्क मोड थीम इसमें मैंने अप्लाई कर रखी है, इसीलिए कुछ वो इस टाइप से दिख रहा है। और अब देखो करना क्या है, सबसे बड़ी बात यह है, आपको करना क्या है, अभी आप इसको रहने दो, इतना आपको बस छोड़ देना है, यहाँ पे टैब को क्लोज नहीं करना है, इतनी चीज़ आपको छोड़ देनी है। अब आपको सिंपली एक नई टैब और ओपन करनी है, जहाँ पे आपको सिंपली टाइप करना है GitHub, और देखो GitHub डेस्कटॉप मुझे यहाँ पे सर्च करना है। अब जैसे यार मैं GitHub डेस्कटॉप सर्च करता हूँ, मैं सिंपली इस GitHub desktop simple collaborations from your desktop इस वाले लिंक पे सिंपली मैं क्लिक करता हूँ। ये जो सॉफ्टवेयर है ना, ये सॉफ्टवेयर आपको सिंपली डाउनलोड करना है। मैंने सिंपली इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, तो अभी हमको इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा, ठीक है। तो यार हम क्या करते हैं, उसको इंस्टॉल करते हैं। देखो आपको पहले डाउनलोड करना पड़ेगा, देन आप सिंपली इंस्टॉल तो देन ही करोगे, क्योंकि पहले डाउनलोड होगा ना उसके बाद भी इंस्टॉल कर पाओगे आप, ठीक है। ये तो यार कॉमन सेंस वाली बात है। तो यार आप लोग देख सकते हो, मैं सिंपली डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर चलता हूँ और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सिंपली मेरे पास क्या है। मेरे पास ये जो सॉफ्टवेयर दिख रहा है ना, सॉरी ये जो GitHub डेस्कटॉप है, इसको मैं सिंपली क्या कर लेता हूँ, इंस्टॉल कर लेता हूँ। ऑलराइट, तो यार मैं सिंपली इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ यहाँ पे। सो यार जैसे मैं इसको ओपन करता हूँ, यहाँ पे आके आप लोग देख सकते हो मेरे पास कुछ इस टाइप का डैशबोर्ड आ जाता है। इस टाइप से मेरा ये welcome to GitHub desktop आ जाएगा और जैसे मैं इसने जैसे मैंने इसको ओपन किया तो आपके सामने भी ऐसा आ जाएगा, ठीक है। तो आपको सबसे पहले करना क्या, sign in to GitHub dot com पर सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करते हो, आपको यहाँ पे ओपन GitHub डेस्कटॉप ब्राउजर के अंदर जाके ओपन होगा। आपको सिंपली ये website wants to open in application, हाँ मुझे सिंपली क्या करना है, ओपन GitHub डेस्कटॉप पे सिंपली मुझे क्लिक देना है। ऑलराइट, अब जैसे मैं इसको क्लिक करता हूँ, ये देखो साइन इन होना स्टार्ट हो गया और मेरा जो नाम था और ये सारा डेटा मेरा जो GitHub था उसकी जो भी डेटा था उसने इसने फेच कर लिया। सो यार होप की चीज़ें क्लियर हैं और आप लोगों ने इतना कर ही लिया होगा सिंपली। अब देखो मुझे करना क्या है, ये जो फिनिश वाला बटन है इस पर डायरेक्टली क्लिक कर देना है। अब देखो यहाँ पे जो भी मेरी रिपोजिटरी मैंने क्रिएट कर रखी थी आपके सामने अभी आप लोग बिगिनर्स आपने कभी इसका यूज़ नहीं किया है तो आपके सामने कुछ ऐसा नहीं दिख रहा होगा। डोंट वरी, ये मैंने पहले से इतनी वेबसाइट इसमें होस्ट कर रखी हैं। तो आप लोग करें क्या, सिंपली आप लोग एक काम करें, आप लोग जो हमारा गूगल क्रोम हमने ओपन किया था सिंपली इस पेज को अभी डिलीट कर दो। जहाँ पे मैंने GitHub मेरा लॉगिन किया था ना, लॉगिन कर लेना आपको सिंपली। अब देखो ऐसा डैशबोर्ड आपको मिलेगा, इसमें रिपोजिटरी, इस पर मुझे एक नई रिपोजिटरी क्रिएट करनी है। यहाँ पे सारी रिपोजिटरी मेरी रखी हुई है, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे इतनी सारी वेबसाइट मेरी रखी हुई है यहाँ पे। तो यार देखो सिंपली है कि एक नई रिपोजिटरी और क्रिएट करनी है, मैं आपको बताता हूँ देखो कैसे करनी है। ये जो न्यू वाला बटन है यहाँ से कर सकते हो, या फिर ये जो प्लस वाला बटन है यहाँ से न्यू रिपोजिटरी आप सिंपली क्लिक कर सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ से क्लिक करता हूँ न्यू रिपोजिटरी, और जैसे मैं यहाँ पे न्यू रिपोजिटरी क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो मेरे सामने कुछ इस टाइप का डैशबोर्ड आ चुका है, ठीक है। मुझे करना क्या है, मुझे सबसे पहले रिपोजिटरी का नाम पास करना है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं यार रिपोजिटरी का नाम पास कर देता हूँ। देखो करना कैसे है, सबसे पहले तो आप डाल दो, कुछ भी डाल दो। सबसे पहले देखो मैं डाल देता हूँ बूट, सिंपली डाल देता हूँ बूट स्ट्रैप और वेब ठीक है, बूटस्ट्रैप वेब और डॉट, आपको डॉट लिखना ही पड़ेगा। उसके बाद में आपको सिंपली गिट हब डॉट और आईओ आपको लिखना है। गाइज ये कमांड आपको लिखनी पड़ेगी dot GitHub dot I O. आप पहले वाला नाम कुछ भी डाल सकते सकते हो। जैसे हम कोई फाइल क्रिएट करते हैं विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर तो हम कैसे लिखते हैं index dot H T M L, index dot C S S, index dot P H P, index dot J S JavaScript के लिए। तो वैसे ही इसका भी एक एक्सटेंशन है dot GitHub dot I O, ये आपको लिखना है और बूटस्ट्रैप वेब आपको लिखना है, ठीक है। थोड़ा स्क्रॉल करना है और क्रिएट रिपोजिटरी का बटन आएगा आपके सामने, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। अब जैसे मैंने इस पर क्लिक किया ना तो मेरे पास ये जो रिपोजिटरी है ये बन के रेडी हो जाएगी। तो यार आप लोग देख सकते हो ये रिपोजिटरी मेरे पास बन के यहाँ पे रेडी हो चुकी है, ठीक है। ये रिपोजिटरी मेरे पास यहाँ पे बन के रेडी हो चुकी है। अब देखो ये जो repository bootstrap web GitHub dot I O है, ये जो आपका सॉफ्टवेयर था, ये यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर है इसको आप सिंपली यहाँ पे आओ और इस बटन को प्रेस करो, इसको रिफ्रेश करो सिंपली। तो हमने bootstrap dot GitHub dot ना वेब नाम से सिंपली जो रिपोजिटरी बनाई थी वो मैंने यार काफ़ी आप लोगों ने नहीं किया तो आप लोगों के ऊपर ही ऊपर दिख रही होगी, लेकिन मैंने तो इसमें काफ़ी चीज़ें बना रखी है, मुझे उसको सर्च करना पड़ेगा। तो इनफैक्ट आप मैं सर्च कर लेता हूँ बूटस्ट्रैप और वेब, देखो ये आ चुकी है। जैसे मैंने बूट और डब्ल्यू ई लिखा ना तो मेरे पास बूटस्ट्रैप वेब जो अभी अभी मैंने क्रिएट किया वो आ चुकी है। और सिंपली आपको क्लोन पे क्लिक कर देना, ये जो नीचे वाला बटन है इस पर क्लिक करके आपको इस पर क्लिक कर देना सिंपली, ठीक है। अब देखो आपके सामने कुछ इस टाइप से एक पॉपअप बॉक्स आएगा जहाँ पे आप लोगों के सामने लिखा होगा, हाँ आपको इसमें यूआरएल और सारी चीज़ें सही रहेंगी तो आपको सिंपली क्लोन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे मैं इस पर क्लोन पे क्लिक करता हूँ, ये देखो क्लोनिंग होना स्टार्ट हो चुका है और आप लोग देख सकते हो यार क्लोनिंग होना हमारा स्टार्ट हो चुका है। अब यार जैसे ही क्लोनिंग कंप्लीट हुई ना तो मेरे सामने कुछ इस टाइप से डैशबोर्ड आ जाता है, आप लोग देख सकते हो यहाँ पे सिंपली। और अब आप लोग इसको नोटिस कर सकते हो। यहाँ पे मुझे क्या करना है, जो शो इन एक्सप्लोरर वाला बटन है ना इसको प्रेस करना है। इस पर मैं प्रेस करूँगा तो मेरी एस डी डी जो मेरा कंप्यूटर है वो सिंपली ओपन हो जाएगा। जैसे मैं शो इन एक्सप्लोरर पे क्लिक करता हूँ, ये देख सकते हो मेरे सामने जो कंप्यूटर है वो ओपन हो चुका है, ठीक है। अब ये तो this PC document GitHub और इसके अंदर bootstrap web dot GitHub dot I O नाम से जो हमने हमारा न्यू रिपोजिटरी क्रिएट किया था GitHub डॉट कॉम पे, तो वो सिंपली यहाँ पे आ चुका है। सिंपली इस फोल्डर के अंदर, ये जो फोल्डर है ना, ये फोल्डर एम्प्टी है, इसके अंदर मुझे क्या करना है, उसको डाल देना है जो मेरा वेबसाइट मैंने क्रिएट किया था। तो यार वेबसाइट मैं विंडो प्लस ई प्रेस करता हूँ, एक मैं नई बॉक्स ओपन करता हूँ। सिंपली आप विंडो प्लस ई करके कर सकते हो या फिर नई फाइल भी आप वैसे आप माई कंप्यूटर पे जाके क्लिक कर क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। कैसे भी करके आपको सिंपली कॉपी करना है। डेस्कटॉप पे मैं चलता हूँ फिलहाल और ये जो भी बूटस्ट्रैप साइट है ना, इसको मैं सिंपली कॉपी कर लेता हूँ ये। और गाइज आपको एक चीज़ नोटिस करनी है, ये जो आपका मेन फाइल है ना एच टी एम एल वाला, ये आपको सिंपली इसका नाम इंडेक्स रखना ही है, आप और कुछ नहीं रख सकते। अगर आप और दूसरा नाम यहाँ पे पास कर देते हो तो आपका जो GitHub है वो सिंपली इसको कैच नहीं करेगा और इस फाइल को वहाँ पे नहीं दिखाएगा। तो आप सिंपली हो सके हो सके नहीं, आपको simply index dot H T M L लिख रहा है, आप स्क्रिप्ट डॉट जे एस लिख सकते हो, इसकी कोई ज़रूरी नहीं है। और आपका जो इमेजेस है वो आप इसमें डाल सकते हो, ऐसी बात नहीं है। लेकिन ये जो मेन फाइल है इसका जो नाम होना चाहिए वो simply index dot H T M L ही होना चाहिए। और इसको मैं कम्प्लीटली क्या करता हूँ, यहाँ पे आके सिंपली कॉपी करता हूँ, ठीक है, और मैं इसको बंद करता हूँ। अब ये जो दिस फोल्डर इज एम्प्टी है, इसमें आके मैं सिंपली क्या करता हूँ, पेस्ट करता हूँ, ठीक है। तो ये देखो सिंपली मैंने पेस्ट किया यहाँ पे। ऑलराइट, अब जैसे मैं इसको हटाऊंगा ना यहाँ से, तो यहाँ पे देखो पीछे देखना मेरे पास कोड आ जाएगा। सो थ्री टू वन excellent. देखो गाइज मेरे पास यहाँ पे कंप्लीट कोड आ चुका है। सॉरी मेरे पास एक फ़ोटो दिख रही है, लेकिन देखो एच टी एम एल का कोड मेरे पास ये रहा जो हमने टाइप किया था, बूटस्ट्रैप का कंप्लीट कोड है और स्क्रिप्ट डॉट जे एस का सिंपली कोड ये रहा। हमारे पास सारी चीज़ें यहाँ पे ऑलमोस्ट हमारे पास आ चुकी है। और किस किस चीज़ को आपको सिंपली छोड़ना है, आपको यहाँ पे चेक्ड अनचेक्ड सारी चीज़ें कर देनी है। वैसे करनी नहीं है, जिस चीज़ को आप चाहते हो कि यार मुझे ये चीज़ नहीं दिखानी तो ये चीज़ आप यहाँ पे अनचेक्ड कर सकते हैं। फिलहाल मुझे सारी चीज़ चाहिए तो मैं सारों पे क्या करता हूँ, चेक नहीं रखता हूँ, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, समरी देखो नीचे ये करना ही पड़ेगा, फिर आप कमिट टू मैन पे क्लिक करो कर पाओगे, इसे आप सिंपली क्लिक नहीं कर सकते। तो यहाँ पे लिखना है सिंपली समरी, कुछ भी लिख दो यार, रिक्वायर्ड है, सिंपली आप लिख कुछ भी लिख दो, आ, लिख दो B S sites, sorry sites लिख दो, कुछ भी लिख दो यार। और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन पार्ट के अंदर लिख दो सिंपली आप this is the bootstrap pure bootstrap website simply, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्योर बूटस्ट्रैप वेबसाइट, ओके। मैंने क्या किया, this is the pure bootstrap website लिखा, यहाँ पे कुछ भी मैंने लिखा और मैं कमिट टू मैन पे क्लिक करूँगा ना अभी, तो देखो सिंपली कमिटिंग टू स्टार्ट हो जाएगा। ये देखो, ठीक है, ये मेरे पास डैशबोर्ड आ चुका है। इसके अंदर क्या करना है, देखो सबसे पहले एक बटन आ रहा है publish to branch, the current branch main has been publish to remove yet publishing to GitHub. हमको पब्लिश करना है इसको, इस ब्रांच को, तो हमको सिंपली पब्लिश ब्रांच पे क्लिक करना है। अब जैसे मैं पब्लिश ब्रांच पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो pushing to origin hang on, ये देखो और स्टार्ट हो गया है सिंपली हमारा अपलोड होना यहाँ पे। और आप लोग देख सकते हो यार ये हमारा स्टार्ट हो चुका है अभी यहाँ से, और ये जल्दी एंड हो जाएगा। फैची ओरिजिन हो रहा है हैंग ऑन, और ये हमारी रिपोजिटरी रिफ्रेश हो रही है सिंपली। ऑलराइट, हमारी वेबसाइट डल चुकी है।
सो गाइस हमारी वेबसाइट डल चुकी है। अब सिंपली आप इसको क्या कर देना, क्लोज कर देना यहाँ से डायरेक्टली, ठीक है। तो आप इसको सिंपली क्या करें, यहाँ से क्लोज कर दे। अब ये जो आपके सामने पेज दिख रहा है ना, ये जो पेज दिख रहा है, इसको आप सिंपली यहाँ पे जाके रिफ्रेश करें। अब जैसे मैं इस पेज को सिंपली रिफ्रेश करता हूँ तो मेरे सामने कुछ अलग ही तरह का आ जाएगा, आप लोग देख सकते हो यार। सिंपली आ, मैंने सिंपली इसको रिफ्रेश किया, ये देखो जो भी मेरा कोड था और जो भी मेरा images, H T M L, script और जैसी सारी चीज़ें आ चुकी है। यहाँ से मैं इस कोड को बेसिकली डाउनलोड भी कर सकता हूँ, सारी चीज़ें कर सकते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको देखो यहाँ पे issue, pull request, action, projects, wiki, security insights. तो आपको सिंपली थ्री डॉट्स दिख रहे हैं, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है, आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है, ठीक है। आप सेटिंग्स पे जाओगे तो सेटिंग्स मेरी यहाँ पे ओपन हो रही है, डोंट वरी, मेरी सेटिंग्स यहाँ पे ओपन हो रही है, मेरी सेटिंग्स यहाँ पे ओपन हो चुकी है सिंपली। अब देखो सिंपली करना क्या है, सबसे पहले आपको करना ये है कि आपको एक ऑप्शन मिलता है, आपको पेज पे क्लिक करना है। राइट सॉरी लेफ्ट साइड के अंदर जो मेनू दिख रही है ना, इस पे आपको सिंपली एक ऑप्शन मिलेगा पेज का, और इस पेजेस पे आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे आप इस पेजेस पे क्लिक करते हो तो आपके सामने क्या होगा, आपके सामने देखो ये सोर्स दे रखा है ना, सोर्स, इस पे GitHub पेज करंटली डिसेबल्ड, ये हमारा करंटली क्या डिसेबल्ड है। तो आपको नन पे क्लिक करके सिंपली ये जो मैन है ना, इस पे आपको सिंपली क्लिक करना है। मैन पे क्लिक किया है ब्रांच मैन की, और ये रूट सिंपली इस ऐसा आ जाएगा। जैसे आप सिंपली मैन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा आ जाएगा। आपको सिंपली सेव पे क्लिक करना है। अब जैसे मैं इसको सेव पे क्लिक करता हूँ तो आप लोग देखना यार, अब मुझे simply your site is ready to publish. अभी हमारी साइट रेडी नहीं हो, जब भी हमारी साइट रेडी हो जाएगी, पब्लिश हो जाएगी, तो यहाँ पे सिंपली चेक्ड का निशान आ जाएगा, मतलब सही का निशान आ जाएगा। और ये जो लिंक है ये तो मुझे मिल ही चुका है, आप लोग देख सकते हो लिंक मुझे मिल चुका है। तो गाइज़ एक काम करते हैं, फिर से इसको रिफ्रेश करके देखते हैं कि हमारी वेबसाइट यहाँ पे पब्लिश हुई या हमारी वेबसाइट पब्लिश नहीं हुई। ऑलराइट, अभी तक हमारी वेबसाइट यहाँ पे पब्लिश नहीं हुई, तो हम क्या करते हैं, थोड़ा वेट करते हैं। ऑलराइट गाइज, अब एक काम करते हैं, काफ़ी ज़्यादा वेट ही कर लिया यार, मैं सिंपली इसको रिफ्रेश करता हूँ फिर से, ठीक है, और देखते हैं। ऑलराइट गाइज, देख सकते हो your site is ready at publish, हमारी वेबसाइट है वो पब्लिश हो चुकी है। मेरे पास ये देखो, ये इसका कलर भी अलग ही हो गया, ठीक है, ग्रीन टाइप हो गया। अब जैसे यार मैं इस लिंक पे क्लिक करूँगा ना, तो यहाँ पे एक नई टैब ओपन होगी और उसके अंदर मेरी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आप इस वेबसाइट को फ़ोन के अंदर भी देख सकते हो। चलो करके देखते हैं। जैसे मैं इस पर सिंपली क्लिक करूँगा, सो थ्री टू वन, ये देखो इसी के अंदर ओपन हो गई सिंपली जो हमारी बूटस्ट्रैप की वेबसाइट थी। ये देखो लोडिंग आ चुकी है और ये मेरी वेबसाइट अभी स्टार्ट आने वाली है यार, आप लोग देख सकते हो। और मैं इसको सिंपली आप लोगों को दिखाता हूँ, ये देख सकते हो आप लोग, ठीक है। ये वही वेबसाइट है यार, देख सकते हो, ठीक है। और इसको हमने कितनी इजीली होस्ट कर दिया इंटरनेट पे। ये जो लिंक आपको दिख रहा है सिंपली यहाँ पे, इस लिंक को आप सिंपली किसी भी फ्रेंड को दे सकते हो, वो अपने फ़ोन के अंदर भी इसको ओपन कर सकता है इस वेबसाइट को। पर याद रखना है सिंपली एक स्टैटिक वेबसाइट है, कोई डायनेमिक वेबसाइट नहीं है। तो हम जब भी कोई बैक एंड की लैंग्वेज देखेंगे ना, जैसे पीएचपी और नोड जेस वगैरह देखेंगे, तो इसमें पाइथन भी सिखाऊंगा मैं आपको। पाइथन जैसे फ्लैक्स, जंगो सारी चीज़ें होती है, वो भी चीज़ें सिखाऊंगा। जैसे इसके फ्रेमवर्क्स, लाइब्रेरीज क्या क्या, वो भी सारी बात करेंगे, सारा कुछ देखेंगे इस पर। जितना भी प्रोग्राम होती हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है, सारी चीज़ें मिलेंगी आपको इस पर। तो आप लोग इसको चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही ले, साथ साथ जो बेल आइकन है उसको भी आप प्रेस कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके मेरा जो भी वीडियो नेक्स्ट आएगा उसकी, ठीक है। और आपको यहाँ पे सिंपली बैक एंड भी सिखाया जाएगा विद प्योर आपका पीएचपी ले लो, नोड जेएस ले लो, या फिर आप फ्लैक्स जेंगो की मदद से भी आप कर सकते हो, सारी चीज़ें देखेंगे बस गाइज। सो गाइज आज वीडियो इतना ही, और मिलते हैं गाइज किसी औसम वीडियो के साथ नेक्स्ट में। और तब तक के लिए thank you guys so much, take care, bye bye.